नमस्कार दोस्तों आप सभी का इस चैनल पर स्वागत करता हूँ आज की इस वीडियो में हम जानने का प्रियास करेंगे कोई भी मेज कोई भी मैप आप कैस लेयाउट फॉर्म में लाकर रख सकते हैं प्रेजेंट कर सकते हैं या फिर आपका लेंड्सकेप या पोर्टेट कि इक कर्डेटíss के बारे में हम डिसकेस करेंगे सबसे पहले तो इस चैनल पर आप पर नए हम orange range करेंगे add data करके कोई भी data आपका कहां पर है वो data आप देखेंगे कि data आपका कहां पर है कहां क्या कौन से folder में है तो उस folder को यहां पर attach करेंगे आपका किस piece यहां पर देखने को मिलता है उसके बारे में हम देखेंगे कि आपका data है वो कहां पर स्थित है कहां पर आपका वो image है, आपका map है, वो मिलेगा, उसके बारे में हम discuss करेंगे, उसके बारे में हम यहां पर देखेंगे, राइट, यहां पर जैसे कि मेरा यहां पर यह आपका format है, इसमें आपके कुछ images हैं, कुछ indexes लिका ले हुए हैं, वो मैं यहां पर उनको करकर है, उसको हम add करेंगे, add करने के बाद, यह index हमारा आ गया, जैसे index की आज सबसे पहले तो आपको color यहां पर change करना है, कि color आपको कौन सा लेना है, किस type का आपका representation आपको करना है, वो आप अपने according देख सकते हैं, वो representation आपका आजाएगा, यह आपका मुष्चर के regarding हैं, तो यहां पर आपका क्या मुष्चर को represent करता है, वो कुछ आपका select करना है, आपका color pattern कैसा आपको अच्छा लगता है, वो आप पर choose कर सकते हैं, तो एक तरीके से यह आपका color pattern हुआ, आप कैसे भी अपनी इच्छा के नुसार रख सकते हैं, उसके बाद आपका यहां पर नीच landscape में करना जाते हैं, और example हम यहां पर landscape को लेकर चलते हैं, तो file में जाएंगे, आपका यहां पर page and print setup, आपका specify page कैसे orientation देना है, उसके बारे में हो जाएगा, यहां पर click करेंगे, आपका size क्या होगा, letter होगा, a4 होगा, a5 होगा, कैसा भी आपका size होता है, आपका landscape में है, portrait है, कैसा orientation आपको देना है, वो आप देखेंगे, इसके अलावा यहां पर ok कर देंगे, तो आपका यह mode आपका change हो जाएगा, ठीक है, इसको अगर हम image को आपका किस तरीके से adjustment कर सकते हैं, वो adjustment करेंगे, adjust उसको करके, और फिर बाद में इसमें, जो भी आपका perspective रहता है, आ एक correct position में आपकी image आ जाए, इसके अलावा यहां पर आपको क्या-क्या add करना है, सबसे पहले हमें title देना होगा, वो insert करना होगा, कि वो map है, जो भी हम design कर रहे हैं, image बना रहे हैं, वो आपका, उसका क्या title है, क्या, तो वो आपको यहां पर रखेंगे, ठीक है, तो यहां यहां पर simply आपको समझाने के लिए ndmi, आपका index यहां पर है, तो ndmi कर दूँगा, ठीक है, यह title आजाएगा, आपका, इसका title कहां, आपका, क्या size होना चाहिए, वो आप check करें, तो यहां पर double click करेंगे, और फिर बाद में आपका यह properties का section open हो जाएगा, उसके बाद change symbol मे आपका sequence होना चाहिए, क्या आपके formatting होनी चाहिए, वो आप check कर लेंगे, और फिर बाद में press कर देंगे, apply करेंगे, ठीक है, तो यह आपका sequence आजाएगा, correct sequence, यहां पर आपको जिस भी format में आपको select करना हो, वो select हो जाएगा, ठीक है, इसके अलावा हम यहां पर north arrow लेकर आ और legend आपकी insert करेंगे, layout view में, तो legend के लिए आपको यहां पर next करना है, आपका next करना है, आपके क्या size रहेगा, वो आप देख सकते हैं, आपका क्या legend का title रहेगा, वो आप देख सकते हैं, next करेंगे, next करेंगे, और finish कर देंगे इसको, तो यह आपका legend आ जाएगा, ठीक है, तो इसमें आपकी दो-तिन चीजें हैं, जो आपको समझनी चाहिए, यह आपका सबसे पहले तो यह आपका legend है, इसमें आपका अगर आपको यहां पर high और low का sequence है, उसको contrast stretching करनी है, मतलब कि उसको stretch करना है, बढ़ा करना है, तो आपके लिए सबसे पहले तो process रहेगी, convert to graphics, graphics में हम convert कर लेंगे, उसके बाद ungroup करेंगे उसको right click से ही process होगा, right click के यहां पर ungroup करने के बाद आपका जो भी यहां पर value है, उसको individual आप ही choose कर सकते हैं, जैसे कि आपकी value, ठीक है, for example, आपकी value, ठीक है, यहां पर endymia tip है, तो यहां पर endymia tip है, तो यहां पर endymia value आप mention कर करेंगे, अगर कोई भी आपकी problem रहती है, तो आप उसमें changement कर सकते हैं, apply करेंगे, ok करेंगे, इसको अगर उपर नीचे जैसे भी करना है, आपको कर सकते हैं, कोई issue नहीं रहेगा, अभी इसमें भी ungroup करना है, ungroup करके आपका, यह आपका अच्छे से represent नहीं हो रहा तो इस मतलब कि उसको expand कर देंगे, उस band को, ताकि हर एक चीज आपको अच्छे से पता लग सके, ठीक है, इसको भी आप ungroup कर लेंगे, तो यह आपका portion है, यह भी आपका expand हो जाएगा, ठीक है, आप इस तरीके से कर सकते हैं, फिर बाद में आपको इस सभी चीजे group करनी हैं, तो आ आप क्लिक करेंगे, आपका right क्लिक करेंगे, और आपका group कर देंगे, तो यह एक तरीके से सब चीजें, आपकी एक तरीके से सभी joint हो जाएगे, और उसके बाद आप इसमें changement कर सकते हैं, ठीक है, तो यह process रही, फिर बाद में आपका insert करना है, आपको scale bar, scale bar आपका बहुत आपका scale आजाता है, यह आप यहाँ पर mention कर देंगे, ठीक है, अपने coding आप changement कर सकते हैं, को issue वहाँ पर नहीं रहने वाला, right click करेंगे, आपका इसकी grid system देना है, मतलब कि हमें क्या coordinate system है, उसको आपको करना है, तो right click करेंगे, आपके यहाँ पर blue line हो जाएगे, उसके आपर finish कर देंगे, तो एक तरी के से यह level आगया, level आने के बाद new grid system आपका generate हो गया, आपका style में जाएंगे, ठीक है, यहाँ पर properties में जाएंगे, properties में जाने के बाद levels में, reference system में, आपका levels में left and right, मतलब कि इसका मिनिगी है कि जो levels orientation है, वो आपका यहाँ पर vertical level आपके किस-किस mode में देने है, तो left और right के जो है, वो आपके vertical level देने है, ok करेंगे, ok करेंगे, apply करेंगे, और ok कर देंगे, ठीक है, तिक तरीके से यह level आपक करेंगे, तो इस तरीके से आपके, यहाँ पर आपको दिखेंगे, तो वो एक तरीके से अच्छा नहीं लगता, एक representation का method है, और बाकी कोई issue नहीं रहता, यह image आपका पूरा layout हो गया, इसको अगर हमें export करना है, तो export के लिए file पे जाएंगे, export map करेंगे, map export करेंगे, तो आपका ये ख्याल रखें, कि आप किस format में कर रहे हैं, वो format आप देख सकते है, jpg, png, जो भी आपको करना है, वो आप कर सकते है, high resolution रखें, ताकि आपका वो image काफी अच्छे से clarify सभी चीज़ें कर पाए, तो एक तरीके से इसको ndmy दे देते हैं, तो यहाँ पर आपकी य आपका आ जाएगा, और वो draw हो जाएगा, सभी चीज़ें, वहाँ पर represent हो जाएगे, तो एक तरीके से ये method था, यहाँ पर आपकी process देख सकते हैं, कि आपकी process भी हो रही है, देरे देरे, और वो process होकर आपका सभी information, उसमें ये जो भी आपने insert किया, वो चीज़ें चली ज हो गई है, तो hope आपको understand कर पाए होंगे, कोई भी issue रहता है, तो आप एक बार अपने software से go through हो जाएगे, और कोई query रहती है, तो आपको comment section में बता सकते हैं, तन्यवाद, जे हिन, जे भारत.